हेलो एवरिवन, आज की कविता है मीरा, इसमें प्रथम पद है, मेरो तो गिर्धर को पाल दूसरो ना कोई, जाकी सिर मोर मुकुट मेरो पतिसोई यानि की मीरा कहती है की मेरा तो गिर्धर है, यानि जिसने परवत को अपने हाथ में उठा लेया था, मेरा तो वही है, उसके इलावा और कोई इस दुनिया में नहीं है जाके सिर मोर मुकुट यानि कि जिसके सिर पर मोर पंक वाला मुकुट सज रहा है मेरो पती सोई वह मेरा पती है छाड़ी दई कुल की कानी कहा करी है कोई कुल की कानी यानि कुल की लाज या मरियादा छाड़ी दई यानि छोड़ दी मीरा बाई कहती है कि मैंने अपनी कुल की मर्यादा को छोड़ दिया है और कुल की मर्यादा को छोड़ करके कृष्ण भगवान को अपने पती के रूप में मान लिया है इसमें कोई मेरा क्या कर सकता है और इस पेकार वह अपने प्रेम का बेबाग वर्नन करती है वह कहती है कि भगवान को छोड़ कर माता, पिता, भाई, रिष्टेदार कोई भी मेरा अपना नहीं है संतन धिग बैठी बैठी लोग के लाज खोई धिग यनि पास बैठी बैठी यनि बैठ बैठ कर संतों के पास बैठ बैठ कर मैंने अपनी लोग लाज जो थी, मेरी कुल की प्रतिष्ठा जो थी, वो मैंने खोदी है और अब तो मोर मुकुरधारी ही मेरा पती है जो मेरी समाज में म्रियादा थी, लोक लाज थी, लोग मेरा समान करते थे, वो मैंने संतों के पास बैट बैट कर खो दिया है आसवन जल सीच सीच प्रेम बेल बोई, यानि कि आसवों के जल से सीच सीच कर, मैंने यह प्रेम की बेल जो है, बहुत ही मुश्किल से उगाई है, बोई है तब तब बेली फैल गई, आनंद फल होई, अब तक तो यह बेल फैल करके बहुत बड़ी हो गई है, और अब तो इस पर आनंद रूपी फल भी लगने लगे है अर्थात मैंने रो रो कर क्रिश्न का प्रेम प्राप्त किया है, और इसके प्रेम के जो बेल है, उसको मैंने अपने मन में धारण कर लिया है और अब मुझे इस प्रेम में इतना आनंद आने लग गया है, कि अब इसमें आनंद के फल लगने लगे हैं दूद की मतनियां बड़े प्रेम से बिलूई वैं कहती हैं कि जिस प्रकार से दूद में मतानी से माखन निकाला जाता है उसी प्रकार मैंने बहुत कष्ट उठा करके और यह प्रेम का जो दूद है दूद में मतानी डाल कर मैंने बड़े प्रेम से बिलूया है और उसमें से मैंने माखन को निकाल लिया है दधी मत्य ग्रित काड़ी लियो दधी यानि दधी मत्य यानि मत कर या बिलो कर ग्रित यानि घी काड़ी लियो यानि काड़ी लिया है दधी को बिलो कर के मैंने घी काड़ी लिया है डारी दधी छोई यानि कि छाच को मैंने फेक दिया है डारी यानि फेक ना दई यानि दिया छोई यानि छाच छाच पच गई थी यानि सार हीन जो चीज पच गई थी अब उसमें कुछ सार तो था नहीं इसलिए मैंने उसे फेक दिया है उसी प्रकार से मैंने यानी प्रेम तो मैंने अपना मक्षन की तरह निकाल लिया है और संसार जो था वो छाच की तरह है जिसे मैंने त्याग दिया है मीरा भाई यह कहना चाहती है कि मैंने सारे संसार को त्याग दिया है और माखन की तरे कृष्ण का प्रेम जो था वेह मैंने प्राप्त कर लिया है भगत देखी राजी हुई, जगत देखी रोई मैं तो जब कृष्ण के भगतों को देखती हूँ तो मैं बहुत खुश होती हूँ और जगत को देख करके मुझे रोना आता है क्यों? क्योंकि पूरा संसार जो है संसारिक्ता के जाल में फसा हुआ है उसरों से देख करके मैं रोती हूँ लेकिन जो भगती करते हैं उन्हें देख करके मैं बहुत खुश होती हूँ दासी मीरा लाल गिर्धर तारो अब मुही वो कहती है कि हे गिरिधारी कृष्ण मैं आपकी सेवा में हूँ सेविका हूँ अब मेरा उधार करो यानि मुझे अब संसार से मौक्ष दो और मुझे अब और प्रतिक्षा मत करवाओ तारो मतलब मुझे संसार से पार करो मेरा उधार करो इस प्रकार से यह पद्याश जो है कृष्ण की दिवानी मीरा भाई के द्वारा लिखा गया था और इसमें उनकी अनन्य भक्ति की जो भावना है वह प्रकट होती है आप देख सकते हैं कि मीरा का कृष्ण के प्रती प्रेम जो है वो पूरी तरह से उन्हें समर्पित है यह भी बताया है प्रेम बल आनंद फल इनमें रूपक अलंकार है आग गिर्धर गोपाल मौर मुकूट कुल की कानी कहा करी है कोई इनमें सब में कौन सा अलंकार है अनुप्रास अलंकार है बैठी बैठी सीची सीची में पुनरुक्ती पुनरुक्ती में एक ही शब्द का दो बार प्रयोग होता है और भक्ती रसकी और शांत रसकी इसमें मिली जुली अभिव्यक्ती आपको देखने को मिलेगी इसका दूसरा पद है पग घुंगरु बांध मीरा नाची मीरा जी कह रही है उन्होंने इस पद को रचित किया है और इसमें भी उनकी भक्ती है अनन्य भक्ती है और वो कहती है कि पग घुंगरु बांध मीरा नाची कि हे प्रभू मैं तुम्हारी दासी हूँ और मैंने अपने पगों में घुंगरु बांध लिये हैं और मैं आपके प्रेम में नाच उठी हूँ मैं तो मेरे नारायन सूँ आप यह हो गई साची अब सारी दुनिया आज जो है मुझे इस प्रेम के खुले दृष्चे को और मुझे देख ले और सुन ले कि मैं तो किस प्रकार से मेरे नारायन से जुड़ गई हूँ और अपने आप ही सच्ची हो गई हूँ सच्ची यानि मैं सच हूँ लोग कहें मीरा भई भावरी लोग कह रहे हैं कि मीरा भावरी हो गई है यानि पागल हो गई है न्यात कहें कुल नासी कुटुम्ब के लोग न्यात यनी कुटुम्ब के लोग कह रहे हैं कि यह है तो कुल का नास करने वाली है कुल घाती नहीं है कुल कलंकी नहीं है जिसने कुल का नास कर दिया है क्योंकि लोग कुछ अनाप्शनाप उनके बारे में बोलने लगे थे इसलिए उनके कुल के लोग उन्हें कहने लगे कि है तो बावरी हो गई है और कुल नासी है विश का प्याला राणा भेजा उनके पती जो थे उन्होंने विश का प्याला भेजा था और विश का प्याला जब उन्हें भेजा गया तो पीवत मीरा हासी उन्होंने उस प्याले को हस्ते हस्ते सैहाश पी लिया और लेकिन कृष्ण की भक्ती उनकी ऐसी थी कि उन पर विश्वि का कोई भी प्रभाव नहीं हुआ मीरा के प्रभु गिरिधर नागर सहज मिले अविनाजी मीरा जी कहती है कि मेरे प्रभु तो गिरिधर यानि परवत को उठाने वाले श्री कृष्ण है और मुझे उसके सहज ही दर्शन हो जाते हैं एविनासी यानि जो कभी भी नस्ट नहीं होते हैं और मुझे उनके दर्शन हो गए हैं इस पद में मीरा पर जो अत्यचार ढाये गए हैं उनकी चर्चा भी हुई हैं साथ ही उनके इश्टेदार परिवार और उनकी जो सासुमा थी उन्हें कुल कलंकिनी कहती थी उसका भी वर्नन किया गया है कुल की छवी को उनकी नजरों में किस प्रकार से मिट्टी में मिला दिया था इसका वर्नन है साथ ही उन पर विश्च का प्याला देने का जो अत्यचार किया गया था उसका भी वर्नन किया गया है कृष्ण के प्रेम में मीरा कृष्णा को नए नँए नामों से बुलाती है जैसे नारायन है ना गर है अविनाशी है और इस पद में भक्ती रस की अभीव्यक्ती हुई है भाशा कोमल है सुमधूर है और संगीत मईई है यह जो शिल्प संदर्य के प्रिश्णा आजाते हैं उसमें आप लिखेंगे कि भाशा कोमल है सुमधुर है और संगीत मही है भाव संदर्य में भक्ती भाव यहां पर चरम पर है और मीरा का प्रेम आशों से सीच सीच कर पलवित हुआ है और अब मीरा को इसमें आनन्द आने लग गया है इस प्रकार से आप भाशा संदर्य में भी लिख सकते हैं कि किस प्रकार से अलंकार का प्रियोग हुआ है कौन से भाव का प्रियोग हुआ है प्रश्ण कई बार आ जाते हैं जिसमें बहुत ही आसान है कि मीरा को बावरी क्यों कहते थे या मीरा पर किस प्रकार क किया जाता था विश का प्याला राना जी भेजा ये वला इसमें कैसा क्या भाव है उसको पी करके मीरा क्यों हस रही थी मीरा जगत को देखकर क्यों रोती है लोक लाज कोने से क्या अभी प्राय है इस तरह के प्रशन आ जाते हैं लोग कहें मीरा भई बावरी इन्ने आते कहे कुल नासी ये भी मैंने आपको इसका मिनिंग समझा दिया ऐसा क्यों कहा गया था उनकी सासुमा जो थी उन्हें कुल नासी कहती थी परिवार की कुटुम के लोग उन्हें कुल का नाश करने वाली कहते थे तो इस प्रकार से वो संतों के साथ जो बैरती थी उसे कुल मरियाद के विरुध माना जाता था कोई भी वक्त हो जब लोगे इस तरह से कोई महीला जब किसी संत के साथ बैठती है तो निश्चित रूप से समाज उसे ये लाउड नहीं करता है लेकिन मीरा जो थी कृष्ण के प्रेम में इतनी दिवानी हो गई थी कि वो सारे दिन संतों के साथ यानि जो भगत लोग थे कृष्ण को मानते थे उनी के साथ अपना समय बिताती थी कुलकी कानी का क्या मतलब है यहाँ पर कुलकी मरयादा यानि परिवार की मरयादा क्योंकि मीरा जो थी वो राजकुल की नारी थी और राजकुल की महिलां पर बहुत सारे बंधन थे आम ज प्रिष्ण के भजन जब गाए जाते थे और इस प्रकार से उन्हें कुल की कानी जो थी उन्होंने खो दी थी लोकलाजसब खो दी यहां इस पद में दोनों में बताया गया है जो काफी अगर देखें तो इसकी उनकी आत्मकता की तरह से भी हम इसे देख सकते हैं और समाजिक पती थे जो समाज की नजरों में उनके पती थे राणा जी जो थे उन्होंने उन्हें विश का प्याला दिया था जो उन्होंने हंसते हंसते पी लिया